एक गुड न्यूज़ ये है कि अब अपने चैनल पर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि बीए और एमए का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। अगर आप ये वीडियोस चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम जिस Poetic Device को डिस्कस करेंगे वो है juxtaposition. तो आइए चलिए शुरू करते हैं। juxtaposition का मतलब है किन्हीं दो चीज़ों के डिफरेंसेस को हाईलाइट करने के लिए उन्हें साइड बाय साइड प्लेस करना। राइटर्स इसका इस्तेमाल रिटोरिकल इफेक्ट पैदा करने के लिए करते हैं, जो कि अलग-अलग एलिमेंट्स जैसे कि wealth and poverty, beauty and ugliness या फिर डार्कनेस एंड लाइट को जक्स्टापोज करके यानी एक दूसरे के साथ-साथ रख के किया जाता है। juxtaposition टर्म में जक्स्टा एक लैटिन वर्ड है जिसकी मीनिंग है नेक्स्ट और इसे फ्रेंच वर्ड पोजीशन के साथ जोड़ा गया है। जब कोई राइटर दो एलिमेंट्स को जक्स्टापोज करता है तो वो रीडर्स को उन एलिमेंट्स के बीच के कंट्रास्ट और रिलेशनशिप को समझने के लिए इनवाइट करता है। ऐसा करने के पीछे राइटर्स के मन में कई उद्देश्य हो सकते हैं, जैसे कि किसी कैरेक्टर को ज़्यादा अच्छी तरह से एक्सप्लेन करने के लिए किसी अन्य कैरेक्टर से उसकी तुलना करना, या फिर किसी ट्रेट या आइडिया की बारीकियों को एक्सप्लोर करने के लिए जिसे अदरवाइज रीडर्स मिस कर जाते। इसके अलावा juxtaposition का इस्तेमाल ऐसे आइडियाज़ या इमेजेस के बीच लिंक ड्रॉ करने के लिए भी किया जाता है जो कि अनरिलेटेड लग रहे हों। कई बार एब्सर्डिटी या ह्यूमर क्रिएट करने के साथ-साथ किसी एक आइडिया या एलिमेंट को बेहतर साबित करने के लिए भी juxtaposition का इस्तेमाल किया जाता है। इसे और अच्छी तरह से समझने के लिए आइए अब हम इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। जॉन मिल्टन की epic poem Paradise Lost juxtaposition का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, जिसमें गॉड और सैटन मेन कैरेक्टर हैं। इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए कि क्यों गॉड ही इस दुनिया की सुप्रीम अथॉरिटी हैं, मिल्टन ने juxtaposition का इस्तेमाल किया है। उन्होंने दिखाया है कि गॉड ने हेवन, हेल और अर्थ को बनाया, जबकि एरोगेंस से भरे हुए सैटन का कहना था कि better to reign in hell than to serve in heaven, यानी कि नर्क में शासन करना कहीं बेहतर है इस तुलना में कि मैं हेवन में रह के सर्व करूं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि why Satan was not worthy. तो उम्मीद है कि आपको juxtaposition अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और आज के लिए बस इतना ही। Thank you.